दोस्तो यूं तो ZTV पर कई सीरिल प्रसारित हो रहे हैं पर उनमें से सबसे ज़ादा किसी सीरिल को पसंद किया जा रहा है तो वो है कुंडली भाग्ये जिसका पूरा क्रेडिट जाता है सीरिल की स्टार कास्ट को जिनमें एक नाम प्रीता अरोडा का भी है जो कि करण लूथ कि पतनी का जबरदस्त करदार निभा कर TV इंडॉस्ट्री के अभिनेताओं को अपना फैन बना चुकी है यही वज़ा है कि आज हर एक अभिनेता इनके साथ काम करने के लिए तरसता है पर आपको जानकर हैरानी होगी कि जहां TV इंडॉस्ट्री के हर अभिनेता इनके साथ स पर अफसोस आज तक इनकी ये ख्वाइश पूरी नहीं हो पाई है। पर के साथ काम कर रही है। पर अफसोस की बात तो ये है कि आज तक इनकी उस अभिनेता के साथ काम करने का सौभाग्य नहीं मिला। पर आपके excitement को और ना बढ़ाते हुए हम बता दें कि आपकी फेवरेट अभिनेतरी श्रद्धा आ रहा जिस अभिनेता के साथ काम करना चाहती है। वो कोई और नहीं बलकि टीवी इंडॉस्ट्री के हैंसम और चामिंग अभिनेता श्रद्ध मलहोत्रा हैं। जिनें आप सभी वर्तिमान में नागिन 5 सीरियल में देख रहे होंगे। जी हाँ, ये नाम सुनकर आप भी शौक्ड हो गए होंगे। पर यही सच्चाई है कि आपकी फेवरेट अभिनेतरी श्रद मलहोत्रा के साथ काम करना चाहती है। वाके, अभिनेतर श्रद मलहोत्रा है ही इतने जादा चामेंग और टेलेंटेड जिनके साथ काम करने के लिए हर एक एक्ट्रेस का सपना होता है। और ऐसा ही सपना श्रद्धा आर्या के मन में तब जगा उन्हें श्रद मलहोत्रा का सीरियल सम तेरे प्यार की देखा। जिसमें वो रिशी का किरदार निभाते हुए नजर आये थे। इस सीरियल में ये इनके रोमैंटिक से लेकर मजाक्या अंदाज की फैन हो गई थी। तब ही से ये इनके साथ काम करना चाहती थी। मगर इनके इतने प्रयास करने के बावजूत अब तक इन्हें ये सौभाग्य नहीं मिल पाया। और अब देखते हैं कि आगे चलकर इनका ये ख्वाप पूरा हो पाता है या नहीं। तो दोस्तों अगर श्रद्धा आर्या को श्रद मलोत्रा के साथ काम करने का मौका मलता है तो इन दोनों की जोड़ी सीरिल में आपको कैसी लगेगी? आप हमें कॉमेंट बॉक्स में कॉमेंट करके जरूर बताएं. साथ ही टीवी इंडॉस्ट्री से जुड़ी ऐसी खबरों को जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले.